Kisan bhaiyo, खीरे की बात करें तो इसका जो प्रयोग होता है सलाद में होता है और जितनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है उतनी ही ज़्यादा खीरे की बिक्री बढ़ जाती है और खीरे की खेती से काफ़ी अच्छा मुनाफा भी कमाया जा सकता है। लेकिन इसके जो सही समय की बात करें, अगैती खीरे की बुआई अक्सर किसान भाई जनवरी महीने से स्टार्ट कर देते हैं, तो शुरुआत में इसका अच्छा रेट मिलता है। लेकिन बहुत से किसान भाई इसकी जो खेती है फरवरी मार्च में इसकी बुआई करते हैं। नब्बे दिन की फसल होती है, पैंतालीस दिन से हार्वेस्टिंग निकलने लगती है। तो मार्च लास्ट और अप्रैल में जाकर इसकी जो मंडी में आगत हो जाती है, इतनी ज़्यादा हो जाती है कि रेट बहुत कम मिलता है। और नब्बे दिन की फसल होती है तो अब मई के लास्ट तक जाते जाते जो अधिकतर बुआई हुई होती है वो सब फसल मार्केट में आना बंद हो जाती है। और क्योंकि अभी मई, जून और जुलाई इस महीनों में जो है काफ़ी गर्मी पड़ती है तो खपत काफ़ी अच्छी रहती है, डिमांड अच्छी रहती है। तो यही वजह है कि जून और जुलाई महीने में खीरे का काफ़ी अच्छा रेट मिलता है। पिछले दो साल से हम अप्रैल महीने के शुरुआत से लास्ट तक खीरे की बुआई करते रहे हैं और जून और जुलाई महीने में काफ़ी अच्छा रेट भी मिला है। तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को जानकारी देंगे कि कौन सी वैरायटी का सिलेक्शन करके आप पछेती बुआई कर सकते हैं और पछेती बुआई करके अच्छा उत्पादन ले सकते हैं, ताकि खीरे का आपको अच्छा रेट मिले और आप एक अच्छा उत्पादन निकाल सकते हैं। Kisan bhaiyo, इससे पहले हमने जो लेट बुआई किया हुआ था उसमें जो कुछ खीरों की वैरायटी का चुनाव किया था उसके बारे में भी जानकारी देंगे। और इस बार हम थोड़ा और प्रैक्टिकल भी कर रहे हैं, क्योंकि बार बार हम सीड को बदल के और ट्रायल करते रहते हैं ताकि किसान भाइयों को अच्छी सीड की जानकारी और ख़ुद के एक्सपीरियंस के माध्यम से देते रहें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास अभी तीन सीड हैं, लेकिन इस तीन सीड में हमने केवल एक सीड्स का प्रैक्टिकल किया, दो सीड्स दुकानदार के कहने पर और ख़ुद अपने थोड़ा इसमें भरोसा होने पर इस सीड्स को लिया हुआ है। इसका प्रैक्टिकल हम अभी इधर मार्च लास्ट महीने में ही बुआई करके देखेंगे, जो रिजल्ट होगा बताएंगे। बाकी अप्रैल महीने में आप कौन से खीरे की बुआई कर सकते हैं इसके बारे में दो तीन वैरायटियों के बारे में और जानकारी देंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास ये वाला जो kheera है ये वीएनआर कंपनी का Krish kheera है। अभी ये जल्दी की वैरायटी है, दो तीन सालों में ये काफ़ी तेज़ी से इसका प्रचार हुआ है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी रहा। ये यही वजह है कि ये काफ़ी प्रचार हुआ है। तो ये जो वैरायटी है बहुत ही कम समय में यहाँ से प्रोडक्शन मिलने लगती है, लेकिन न्यूट्रिएंट्स की काफ़ी अच्छी इसकी रिक्वायरमेंट होती है। करीब बत्तीस दिन कंपनी वाले बोलते हैं बत्तीस से पैंतीस दिन में हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है, लेकिन आप चालीस दिन मानकर चल सकते हैं। अच्छा आप इसमें पोषण देते हैं तो चालीस दिन से हार्वेस्टिंग शुरू हो जाएगी। अच्छी मात्रा में काफ़ी इसमें मादा फूल ज़्यादा आते हैं तो फल भी काफ़ी अच्छा आता है। तो ये वैरायटी गर्मी के लिए, बरसात के लिए, दोनों के लिए काफ़ी अच्छी है। दूसरी जो वैरायटी यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम यहाँ पर एक प्रभु ये kheera है, आप देख सकते हैं जिस कंपनी का है, ये Nethra crop science private limited company का है प्रभु kheera. गर्मियों के लिए इसको अच्छा बता रहे हैं तो इसमें भी थोड़ा इसको ट्रायल करेंगे। अभी हम आपको सजेस्ट नहीं करेंगे कि आप इसकी बुआई करें।
दूसरा जो खीरा है ये नो न्यू कंपनी का एक खीरा है और देख सकते हैं ये जो वैरायटी है ये मारिया वैरायटी है, इसको भी हम गर्मी में लगा रहे हैं। तो दोनों वैरायटियों का जो रिजल्ट रहेगा आपको बताएंगे, लेकिन इसके अलावा हम और आपको दूसरी वैरायटी के बारे में बताते हैं। आप VNR का Krish, आप इसको भी ट्रायल कर सकते हैं, अच्छा है गर्मी के लिए। लेकिन उससे अच्छी जो टॉप की वैरायटी हम आपको बताएंगे, ये East West company का नाजिया एक खीरा आता है, आप उसको अप्रैल मई दोनों महीने में लगा सकते हैं। मई के स्टार्टिंग में भी हमने लगा कर देखा है। दिक्कत एक आती है जब ज़्यादा गर्मी हो जाती है तो मकड़ी का अटैक होता है और शुरुआत में पौधे अच्छे से ग्रोथ नहीं करते हैं, अच्छी दवा का स्प्रे करना होता है और बराबर नमी बनाकर रखना होता है। यदि आप मई में लगाते हैं, अप्रैल महीने के लास्ट तक आप अप्रैल में पूरा लगा सकते हैं। East West company का जो नाजिया खीरा है ये काफ़ी अच्छा है और इस खीरे को आप बरसात में भी लगा सकते हैं, जो नाजिया है आप बरसात में भी लगा सकते हैं। इसी के साथ East West company का एक सायरा नाम से वैरायटी आती है, काफ़ी अच्छी वैरायटी वो भी है, डार्क ग्रीन में आता है। नाजिया भी डार्क ग्रीन में है। हम जो भी यहाँ पर वैरायटी आपको बता रहे हैं डार्क ग्रीन वैरायटी बता रहे हैं, लंबी वैरायटी बता रहे हैं और पतले साइज़ में जो आती है, क्योंकि मार्केट में पतले लंबे और डार्क ग्रीन वाले कलर के जो खीरे होते हैं इनकी डिमांड अच्छी रहती है। और आपके क्षेत्र में यदि किसी दूसरे टाइप के खीरे की डिमांड हो तो आप अपने क्षेत्र के हिसाब से जो फेमस वैरायटी है आप उनका चुनाव कर सकते हैं। और दूसरा हम आपको बताएं, एक जेबा नाम से खीरा आता है इसी East West company का, उसकी जो डिमांड हमारे यहाँ पर नहीं है और उसका जो साइज़ हल्का छोटा होता है, मोटे साइज़ में आता है, अच्छा उत्पादन है। आपके क्षेत्र में यदि ऐसा उसमें प्रचलन है तो आप जेबा लगा सकते हैं। तीसरी वैरायटी नुनहेम्स कंपनी का बेले वैरायटी है, एक भी अभी हाल ही की अच्छी वैरायटी है जो कि दक्षिण भारत में काफ़ी अच्छी चल रही है और यहाँ पर भी उसका परफॉर्मेंस अच्छा है। तो ये नुनहेम्स कंपनी का जो बेले है ये भी काफ़ी अच्छा उत्पादन देने वाला है, लंबा खीरा निकलता है, गहरा हरा है और पतले साइज़ में आता है। इसके अलावा आप Seminis कंपनी का एक Malini kheera आता है, आप उसको भी लगा सकते हैं, आप अप्रैल महीने में लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इन वैरायटियों में जो East West company का नाजिया है, East West company का सायरा है, VNR का Krish है और नुनहेम्स का बेले है, आप इसको बरसात के महीनों में भी लगा सकते हैं, मतलब जुलाई अगस्त सितंबर तक आप इसकी बुआई कर सकते हैं। सितंबर की जो बुआई होती है उसकी बुआई के खीरे आपको अक्टूबर के बाद नवंबर, 15 नवंबर के आसपास मिलेंगे। और ये यहाँ पर इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखिए कि वहाँ पर ठंडी तो होती है लेकिन लगन का सीज़न होता है, तो आप ये मत सोचिए कि ठंडी ही खीरे की बिक्री नहीं होगी। खीरे की बिक्री अच्छी होगी क्योंकि बहुत कम किसान भाई इस समय उत्तर भारत में खीरे की खेती करते हैं और जो भी खीरा आता है सब दक्षिण भारत से आता है, तो उस समय यहाँ पर जो खीरे की अच्छी रेट रहती है, तो आप सितंबर महीने तक खीरा लगा सकते हैं। तो हमारे हिसाब से आप खीरा अगैती ना लगाएं, बल्कि आप मार्च लास्ट से अप्रैल से इधर आप सितंबर तक पूरा खीरा लगाते हैं तो उस सीज़न में आपको उत्तर भारत में खीरे का अच्छा रेट ज़रूर मिलेगा।
तो इस तरीके से यहाँ पर हमने जो वैरायटी बताया हुआ है इनके सीड ऑनलाइन भी मिल जाएंगे। तो आप यहाँ से सीड लेकर आप इसकी अप्रैल और मई महीने के शुरुआत में आप इसकी बुआई कर सकते हैं। मई महीने के शुरुआत के बाद आप इसकी बुआई ना करें और आगे आप बरसात की जो बुआई करते हैं, आप बरसात शुरू होने से 10-15 दिन पहले आप इसकी बुआई कर सकते हैं और उसके बाद आप सितंबर तक बुआई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप यदि गर्मी में पछेती बुआई और बरसात की जो बुआई करेंगे उससे आपको खीरे का अच्छा रेट मिलेगा। उत्पादन थोड़ा सा कम होता है, जो ठंडी वाली बुआई होती है उसमें खीरे का अच्छा उत्पादन मिलता है, लेकिन इधर गर्मी के लास्ट में और बरसात वाली बुआई में उत्पादन कम मिलता है, लेकिन रेट अच्छा रहने की वजह से खीरे से आप अच्छी आमदनी कमा सकते हैं। तो Kisan bhaiyo, हमने पूरी कोशिश किया आपको खीरे की सीड्स के बारे में, गर्मी में खीरे की खेती कब करें इसके बारे में जानकारी देने का। तो जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और एक नए वीडियो के साथ जल्दी आप लोगों से मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।